तक्निकी शुक्षमंत्री राजेश धर्मानी ने पत्रकारों से बात जीत में कहा कि सरकार पूरा मौका देना जाती है कि विपक्ष और जो सत्तापक्ष के विधायक है वे अपनी पात रखे क्योंकि विधानसवा सदस्यों के लिए ये सबसे बड़ा मंच है जोसके माधम से वे अपनी बात रख सकते हैं उन्होंने कहा कि वे खुल कर विपक्ष को मौका देना चाहते हैं क्योंकि हमारी सरकार पार्दर्शिता में विश्वास रखती है और जो भी फैसले लिए हैं वे सभी जंता के हिद में लिए हैं कि सरकार जो है पूरा मौका देना चाहती है विपक्स को भी वो है अपनी बात रखे और जो सताप्रक्स के विधायक है उनको भी कि विधानसभा सरदश्यों के लिए यह सबसे बड़ा मंच है जिसके माध्यम से वो अपनी बात रख सकते हैं और सरकार को भी मैंने कहा कि उनकी बातें जो सरकारी कारेशली में बेहतरी के लिए या नई चीज नई कदम उठाने के लिए जो भी सुझाओ मिलते हैं क्योंकि चर्चा से ही नई चीजों का जनम होता है तो हमारी सरकार इसमें इसे बच्चतने के लिए प्रयासरत नहीं थी बरकि जब एक कैबिनेट में आया था वो ख्यामत रीजी ने कहा कि हम जो है खुलकर जो है विपक्स को मौका देना चाहते हैं क्योंकि हमारी सरकार जो है पूरी ट्रांस्परेंट्रांस्परेंसी में विश्वास करती है जो भी फैसले लिए हूँ वो सब पबलिक के हित्में लिए है और वो पबलिक फॉरम पे तो ऐसे में कोई सैसन की अब्जी कम करने का कोई जित्या नहीं है हलांकि कई परदेशों में हमारे पडोसी राजियों में भी जो है उनाम के सत्र होते हैं लेकिन हमारे यहां पर शुरूर से ही प्रेशिदेंस रहे हैं कि हम 35 सिटिंग जो हैं वो मिनिमम करते हैं और हमारी सरकार के भी उसके लिए बचन बदता है हम पूरी तरह से त्यार हैं जो भी मानिय विधायक अपने प्रशन पूछेंगे सरकार उनका परता से जवाब देगी और डेमोक्रेसी का ये बहुत महत्वरण एक अक्टिविटी है जिसके मार्धियम से जहां लोगों की विधिन क्षेतर के जो रपेजेंटेटीव हैं वो अपनी बात वहां पर रखते हैं वहीं पर सरकार की जो कारगज़ारी है उसमें भी सुधार के लिए कई सुझाओ जो इसमें मिलते हैं नए कानून पास होते हैं सरकार को भी अपनी प्रक्स रखने के जो है इसमें मौका मिलता है और भी प्रक्स को भी है और ब्यूरो रिपोर्ट सीटी चैनल शिम्ला